नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे BHEL share के बारे में, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे जो है निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में जो आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, कहाँ इस शेयर का जो है सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपको क्लियर कर देंगे। इस शेयर के जो है फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करें, चार्ट सेटअप जो है वो क्या इंडिकेट करें, टेक्निकल लेवल जो है वो क्या इंडिकेट करें, और नेक्स्ट टारगेट जो आपको इस शेयर में क्या देखने को मिलेंगे वो भी क्लियर कर देंगे। तो गाइज, अगर आप जो है इस शेयर में निवेशक है, निवेश करने की सोच रहे हैं तो वीडियो जो एंड तक जरूर देखेगा। तो चलेगा स्टॉक का जो है टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करते हैं गाइज। तो गाइज, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे BHEL के बारे में, इस शेयर के फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करें, फाइनेंशियल जो है वो क्या इंडिकेट करें। तो आप देख सकते हैं पिछले पाँच दिनों में स्टॉक तीन परसेंट, एक महीने में चार परसेंट, तो एक स्ट्रॉन्ग गिरावट और एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग हमें BHEL में देखने को मिली, क्योंकि गाइस जो ब्रॉडर मार्केट सेलिंग थी उसकी वजह से BHEL में भी हमें एक सेलिंग मोमेंटम और एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला और एक वीक सेंटीमेंट और एक वीक ट्रेंड हमें जो है BHEL में देखने को मिला। बाकी फाइनेंशियल्स के बारे में बात करें तो कंपनी के फाइनेंशियल जो है काफ़ी इंप्रूव हो रहे हैं, कंपनी को ऑर्डर भी काफ़ी बड़े बड़े मिल रहे हैं और ऑर्डर बुक भी कंपनी की काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो रही है। तो आप जो है BHEL में बेफिक्र होकर पोजीशन बना सकते हैं, कोई भी कमी आपको जो है BHEL में देखने को नहीं मिलेगी। कंपनी फंडामेंटली भी स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशियल भी स्ट्रॉन्ग है, ग्रोथ और पॉजिटिव है, लेकिन ब्रॉडर मार्केट में सेलिंग और थोड़ा स्ट्रेच आउट और वैल्यूएशन महंगी होने की वजह से जो है प्रॉफिट बुकिंग हमें जो है BHEL में देखने को मिली। बाकी ऐसी कोई कमी नहीं है, ग्रोथ आउटलुक कंपनी का स्ट्रॉन्ग है और स्टोरी लाइन भी अभी इंटैक्ट है। तो चलिए इसका आपको जो है चार्ट, तो गाइज यहाँ पे आपको BHEL का चार्ट सेटअप समझाते हैं। तो चार्ट सेटअप आप देखते हैं BHEL का कितना स्ट्रॉन्ग बना, एक तरफा रैली और एक तरफा ट्रेंड जो हमें BHEL में देखने को मिला, लेकिन यहाँ पे जो है ट्रेंड टूटा और यहाँ पे अब आप देख सकते हैं कंसोलिडेट हो रहा है शेयर। तो अभी यहाँ पे ऐसे एक वीक सेंटीमेंट और एक ऐसे ही वीक ट्रेंड हमें देखने को मिल सकता है। तो जो नेक्स्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन रहा है वो 200 के लेवल के आसपास बन रहा है। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, BHEL में आप लोग जो है बेफिक्र के पोजीशन बनाइए, कोई भी कमी आपको जो है BHEL में देखने को नहीं मिलेगी। आप लोग जो है long term point of view से इसमें बैठे, लॉन्ग टर्म के लिए शेयर काफ़ी बढ़िया है, लेकिन शॉर्ट टर्म में भी यहाँ पे एक वीक सेंटीमेंट और एक वीक ट्रेंड हमें देखने को मिलेगा। तो 200 के वहाँ आप जो है नेक्स्ट बाइंग कर सकते हैं, वहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है बन रही है। तो 200 तक जो है अभी यहाँ पे हमें हल्की फुल्की और करेक्शन जो है देखने को मिल सकती है। तो थोड़ा सोच समझ के जो है BHEL में बाइंग करिएगा। ये शेयर अभी आपको थोड़ा जो है यहाँ पे जो है पेन दे सकता है, लेकिन long term point of view से स्टॉक आपको अच्छे रिटर्न बना के देगा, लेकिन अभी शॉर्ट टर्म में जो है यहाँ पे एक आपको वीक सेंटीमेंट बनता हुआ दिखेगा। बाकी ऑर्डर बुक वगैरह कंपनी की काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो गाइज़ कोई भी न्यूज़ आती है BHEL से रिलेटेड हम आपको बता देंगे। तो गाइज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।